हेलो एवरीवन, कल हमने Class 7 के Chemistry में कुछ बेसिक जानकारी the language of chemistry chapter 1 में हमने बताया था। मैं Anand Kumar, आपका Chemistry Teacher। आज हम उसके आगे जानेंगे। कल झटपट में मैं बता दूं कल हमने क्या बताया। तो कल हमने बताया था the language of chemistry का introduction, J. J. Berzelis ने इसमें SYMBOLS कैसे दिए वो हमने बताया। तीन तरीके थे उनके SYMBOLS देने से देने के, English वाला, English नेम का, फिर अगर एक ही लेटर से और भी एलिमेंट्स हैं तो उसके SYMBOLS देने थे, और फिर लैटिन नेम में जो SYMBOLS देने थे वो चीज़ हो गई। अब है आज की वीडियो जो हमने हमें ये बताना है कि what does a symbol represent, symbol क्या बताता है, हमें क्या शो करता है। दो चीज़ें हमें शो करती हैं, एक an element in particular, दूसरा an atom of an element. पहला है an element in particular. Example लेकर चलें, जैसे कि हमें हम जानते हैं कि टोटल 118 एलिमेंट्स हैं, 118 एलिमेंट्स हैं तो सबके एक जैसे SYMBOL रहेंगे तो हम उसमें अंतर नहीं समझ पाएंगे। जैसे अगर सोडियम है तो सोडियम को हम एन ए बोलते हैं उसके नेट्रियम नेम पे, नेट्रियम जो कि उसका लैटिन नेम है, तो वो करते हैं। फिर क्लोरीन है तो क्लोरीन का हम सी एल लेकर चलते हैं, ये दोनों आपस में रिएक्ट करता है तो बनाता है एन ए सी एल, ठीक है। और जब हम SYMBOL जान गए और रिएक्शन जब उसका आगे जब बताया जाएगा तो इसमें क्या है कि SYMBOL रिप्रेजेंट कर रहा है कि दो एलिमेंट्स आपस में मिलकर क्या चीज़ बना रहा है, तो सब अलग-अलग SYMBOLS होंगे तभी हम इस चीज़ को समझ पाएंगे। अगर मान लीजिए सोडियम का भी SYMBOL एन ए रहता, क्लोरीन का भी SYMBOL एन ए रहता, रिएक्शन क्या करता, हम क्या समझते, इक्वेशन में हम इसको कैसे बताते, नहीं बता सकते थे। तो हमने यहाँ पे किया क्या, हमने नहीं किया, J. J. Berzelis ने किया। उन्होंने क्या किया कि सोडियम का अपना SYMBOL उसका डाला, क्लोरीन का अपना SYMBOL डाला, इसी तरह और सारी चीज़ें हैं उनके भी अपने SYMBOLS डाले, उनके प्रॉपर्टीज़ को बताया। उनके प्रॉपर्टीज़ में बताया कि सोडियम क्या है, मेटल है, क्लोरीन क्या है, नॉन मेटल है। तो जब मेटल, मेटल और नॉन मेटल दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे, साल्ट बनता है जो एन ए सी एल बनकर सामने आया। तो हर एक एलिमेंट पार्टिकुलर है, ये उन्होंने बताया। सब एलिमेंट अपने आप में पार्टिकुलर है, कोई एक दूसरे से मिलता नहीं है। प्रॉपर्टी मिल सकता है लेकिन एलिमेंट्स आपस में नहीं मिल सकते। फिर है an atom of an element. इसमें क्या है कि formula है, इक्वेशन है, ये दोनों चीज़। Formula अगर हम बना रहे हैं या इक्वेशन हम बना रहे हैं तो किस, किससे बनाएंगे, SYMBOL से बनाएंगे, SYMBOL ही है उसी से बनाएंगे। अब क्या है कि SYMBOL को हम रिप्रेजेंट करेंगे कैसे, तो एलिमेंट जो है उसका एटम, सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट जो होता है उसी को हम लेते हैं, तो उसके एटम को लेते हैं, तो उस एटम से को सिंबल के रूप में हम देते हैं, उससे मॉलिक्यूल्स बनता है। मॉलिक्यूल्स बनता है तो उस पर सबस्क्रिप्ट चढ़ाया जाता है। सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट आपने पढ़ा होगा। सबस्क्रिप्ट जब हम यहाँ पे जैसे एच टू लिख रहे हैं तो टू जो नीचे की तरफ है तो सबस्क्रिप्ट है, और यही ए स्क्वायर लिखते या एक्स स्क्वायर लिखते तो वो सुपरस्क्रिप्ट होता। तो सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट ये दो चीज़ें हैं। तो हमको यहाँ पे चाहिए क्या? सबस्क्रिप्ट चाहिए। सुपरस्क्रिप्ट का काम यहाँ पे नहीं है, सबस्क्रिप्ट चाहिए। नेक्स्ट है हमारे पास formula. का है, क्या है? The formula of a molecules give the numbers of atoms of the same और different elements present in the molecules. Formula जो है मॉलिक्यूल्स का वो हमको नंबर बताता है। नंबर किसका? एटम का। एटम का नंबर बताता है ताकि वो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स को रिप्रेजेंट कर सकता है। ठीक है, फिर है हमारे पास formula of element. Formula of element हम कैसे बनाएंगे? When an atom of an element combines with another atoms of the same element, a molecule of the element is formed. जब element का एक एटम किसी दूसरे अपने ही element के एटम से रिएक्ट करता है, मतलब जुड़ता है, तो जुड़ने के बाद वो मॉलिक्यूल्स तैयार करता है। जैसे हम H plus H कहें तो H plus H कहें तो ये H2 होगा, ठीक है, और H2 होगा तो मतलब क्या कि दो एटम हाइड्रोजन के आपस में मिल रहे हैं और दो एटम हाइड्रोजन के आपस में मिल रहे हैं तो एक मॉलिक्यूल्स तैयार कर रहा है जिसको हम H2 बोलते हैं। अब जहाँ पे 2 लिखा हुआ है तो उसको हम डायटोमिक बोलते हैं। यहाँ पे है as this molecules have two atoms of the element they are said to be diatomic. ठीक है, मतलब क्या कि दो एटम अगर मिल रहे हैं तो वो डायटोमिक होगा। तो H plus H, H two diatomic है, N plus N, N two diatomic है। फिर है ट्राईएटॉमिक। ट्राईएटॉमिक में क्या है कि ट्राई, ट्राई से हमको मालूम है तीन, ठीक है, तो जिसमें तीन एटम आपस में मिल रहे होंगे तो वो ट्राईएटॉमिक है। जैसे ओजोन लेयर की बात करें, ओजोन में ऑक्सीजन element में के तीन, तीन एटम मिलते हैं तो O plus O plus O, तो अब ये बनता है ओ थ्री, ये है क्या ट्राईएटॉमिक। फिर है अब नोबल गैस। नोबल गैस शायद आपने पहले बार पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा मैं बता दूं, ये नोबल गैस किसी से रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि इनके पास वो प्रॉपर्टी नहीं होती है रिएक्शन करने की। आगे डीपली बताया जाएगा इसके बारे में। फिर है क्या, अब इसकी डिफिनीशन क्या लें हम, any of group of gases that do not react with other chemical are called noble gas. अब जब ये रिएक्ट कर ही नहीं सकता, किसी से रिएक्ट करेगा ही नहीं, तो इसमें डायटोमिक ट्राइएटॉमिक होने की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल में हम लेकर चले helium, neon, argon, krypton, xenon और एक रेडॉन। ये सारे जो भी हैं ये नोबल गैस हैं, ये किसी से रिएक्शन नहीं कर सकते हैं। अब जब रिएक्शन नहीं करेंगे तो इनके पास हमेशा एटम कितने होंगे, वन होंगे। हमेशा शो कैसा होगा, वन होगा। जैसे एच टू शो हो रहा है तो डायटोमिक है, ओ थ्री शो हो रहा है तो ट्राइएटॉमिक है। लेकिन इसको हम जहाँ भी शो करेंगे नोबल गैस को H E, N E, A R, K R, Z E, तो एक्स ई, तो ये क्या है कि हमेशा एक ही नंबर में रहेगा, तो इसलिए इसका नाम दिया गया है मोनोएटॉमिक। मोनोएटॉमिक जो कि ज़्यादातर ज़्यादातर नोबल गैस ही होते हैं, ठीक है। और नोबल गैस जो formula है तो उसके लिए दिया गया है दोस्तों, the formula of a noble gas is the same as its symbol. जैसा उसका सिंबल है उसी तरह से वो रहता है, हमेशा एन ही रहेगा। एन ई प्लस हम कहीं नहीं लिख सकते हैं, एन ई माइनस हम कहीं नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि ये रिएक्ट करता ही नहीं है। चलिए, जो भी दिक्कत हो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी आगे की बात करेंगे। तब तक के लिए घर में रहें, सेफ रहें। धन्यवाद।